हम चाहे कितनी भी भाषा क्यों ना जानते हों, लेकिन अपनी मातृभाषा में बात करने का मज़ा कुछ और ही होता है। तो आज हम बात करने वाले हैं अपनी प्यारी सी मातृभाषा हिंदी के बारे में। और हाँ, मुझे यकीन है कि जब बात हो अपने मातृभूमि से जुड़ी हुई किसी भी चीज़ की तो हम भारतीय कदापि पीछे नहीं हटते। तो फिर बने रहे हमारे साथ इस वीडियो के अंत तक। हिंदी दिवस प्रत्येक वर्ष 14 सितंबर को मनाया जाता है। 14 सितंबर उन्नीस सौ उनचास को संविधान सभा ने यह निर्णय लिया कि हिंदी केंद्र सरकार की आधिकारिक भाषा होगी, क्योंकि भारत के सर्वाधिक क्षेत्रों में सर्वाधिक हिंदी भाषा बोली जाती है, इसलिए हिंदी को राजभाषा बनाने का निर्णय लिया। और इसी निर्णय के महत्व को प्रतिपादित करने तथा हिंदी को प्रत्येक क्षेत्र में प्रसारित करने के लिए वर्ष उन्नीस सौ तिरपन में पूरे भारत में 14 सितंबर को प्रतिवर्ष हिंदी दिवस के रूप में मनाया जाने लगा। स्वतंत्रता प्राप्ति के बाद हिंदी को आधिकारिक भाषा के रूप में स्थापित करवाने के लिए काका कालेलकर, हजारी प्रसाद द्विवेदी, सेठ गोविंद दास आदि साहित्यकारों को साथ लेकर व्यवहार राजेंद्र सिंह ने अथक प्रयास किए। वर्ष 1918 में गांधी जी ने हिंदी साहित्य सम्मेलन में हिंदी भाषा को राजभाषा बनाने को कहा था। वर्ष उन्नीस सौ उनचास में स्वतंत्र भारत की राजभाषा के प्रश्न पर 14 सितंबर उन्नीस सौ उनचास को काफ़ी विचार विमर्श के बाद यह निर्णय लिया गया, जो भारतीय संविधान के भाग 17 के अध्याय के अनुच्छेद तीन सौ तिरालीस एक में इस प्रकार वर्णित है: संघ की राजभाषा हिंदी और लिपि देवनागरी होगी। संघ के राजकीय प्रयोजनों के लिए प्रयोग होने वाले अंकों का रूप अंतर्राष्ट्रीय रूप होगा। हिंदी पखवाड़ा या हिंदी सप्ताह 14 सितंबर से एक सप्ताह के लिए मनाया जाता है। इस पूरे सप्ताह अलग अलग प्रतियोगिता का आयोजन किया जाता है। यह आयोजन विद्यालय और कार्यालय दोनों में किया जाता है। इसका मूल उद्देश्य हिंदी भाषा के लिए विकास की भावना को लोगों में केवल हिंदी दिवस तक ही सीमित न कर उसे और अधिक बढ़ाना है। इन सात दिनों में लोगों को निबंध, लेखन आदि के द्वारा हिंदी भाषा के विकास और उसके उपयोग के लाभ और ना उपयोग करने पर हानि के बारे में समझाया जाता है। राजभाषा गौरव पुरस्कार। यह पुरस्कार तकनीकी या विज्ञान के विषय पर लिखने वाले किसी भी भारतीय नागरिक को दिया जाता है। इसमें दस हज़ार से लेकर दो लाख रुपए के तेरह पुरस्कार होते हैं।
इसमें प्रथम पुरस्कार प्राप्त करने वाले को दो लाख रुपए, द्वितीय पुरस्कार प्राप्त करने वाले को डेढ़ लाख रुपए और तृतीय पुरस्कार प्राप्त करने वाले को पचहत्तर हज़ार रुपये मिलता है। साथ ही दस लोगों को प्रोत्साहन पुरस्कार के रूप में दस दस हज़ार रुपये प्रदान किए जाते हैं। पुरस्कार प्राप्त सभी लोगों को स्मृति चिन्ह भी दिया जाता है। इसका मूल उद्देश्य तकनीकी और विज्ञान के क्षेत्र में हिंदी भाषा को आगे बढ़ाना है। राजभाषा कीर्ति पुरस्कार। इस पुरस्कार योजना के तहत कुल उनतालीस पुरस्कार दिए जाते हैं। यह पुरस्कार किसी समिति, विभाग, मंडल आदि को उसके द्वारा हिंदी में किए गए श्रेष्ठ कार्यों के लिए दिया जाता है। इसका मूल उद्देश्य सरकारी कार्यों में हिंदी भाषा का उपयोग करने से है।